दोस्तों, आपको पता होगा कि कोई भी रॉकेट आसमान की ओर तभी ट्रेवल करती है जब वो अपने वज़न के बराबर हॉट एयर को पृथ्वी की ओर छोड़ती है। और यही न्यूटन का तीसरा नियम भी है। दुनिया का कोई भी देश हो, इसी नियम के सहारे ही अपने रॉकेट को अंतरिक्ष में लॉन्च करता है। लेकिन अब इसरो को ऐसे क्षेत्र में सफलता मिली है जिस क्षेत्र में अभी तक कुछ गिने चुने देशों को ही सफलता मिल पाई है। मौजूदा वक्त में भारत की तुलना चीन से की जा रही है, क्योंकि पाकिस्तान तो भारत के इर्द गिर्द भी नज़र नहीं आ रहा है। लेकिन भारत का चाहे डीआरडीओ हो या फिर इसरो हो, पूरी कोशिश में लगे हुए हैं कि चीन को जल्द से जल्द पीछे छोड़ दिया जाए। अब जो इसरो की तरफ़ से खबर आई है, उस खबर ने पूरी दुनिया को सदमे में डाल दिया है। दरअसल इसरो को एक ऐसे इंजन के निर्माण में सफलता मिली है जिसमें उपयोग होने वाला फ्यूल कभी खत्म ही नहीं होगा। ये भारत की अब तक की सबसे बड़ी कामयाबियों में से एक है। आप खुद ही सोच कर देखिए कि कोई ऐसा इंजन बन जाए जिसका फ्यूल कभी खत्म ही ना हो तो ये किसी करिश्मा से कम नहीं होगा। और ऐसा ही करिश्मा अब भारत के वैज्ञानिकों ने कर दिखाया है। अभी तो इस पर शुरुआती सफलता मिली है, जिस दिन ये बनकर तैयार हो जाएगा, भारत इंजन के क्षेत्र में पूरी दुनिया का बाप बन जाएगा। और अब आगे भारत का राज इंजन के क्षेत्रों में चलने वाला है। दरअसल आपको बता दें कि भारत का इसरो ग्रीन एनर्जी से चलने वाले रॉकेट इंजन का निर्माण कर रहा है, जिसे नेक्स्ट जनरेशन इंजन भी कहा जा रहा है। इसका पहला टेस्ट 2020 में सफलतापूर्वक कर लिया गया था, लेकिन अब मौजूदा वक्त में इसे अंतिम रूप दिए जाने की तैयारी की जा रही है। अब सवाल यहाँ पर यह है कि क्या ये सच में ऐसा संभव है कि बिना किसी फ्यूल के इंजन का निर्माण कर लिया जाएगा तो जब शुरुआत में कोई रॉकेट इंजन की सहायता से लॉन्च की जाएगी तो उसमें मीथेन और लिक्विड ऑक्सीजन को फ्यूल के रूप में इस्तेमाल किया जाएगा। जब ये रॉकेट आसमान में लॉन्च हो जाएगी, फिर इसमें फ्यूल अपने आप संश्लेषित होते रहेंगे। अभी फ़िलहाल जिस रॉकेट इंजन को सबसे ताकतवर माना जाता है, वो है क्रायोजेनिक इंजन, जिसमें फ्यूल के रूप में हाइड्रोजन का इस्तेमाल किया जाता है, जिसे माइनस दो डिग्री सेल्सियस पर स्टोर करना पड़ता है। लेकिन हाइड्रोजन की जगह अब मीथेन फ्यूल के रूप में इस्तेमाल किए जाने वाले इंजन के निर्माण पर इसरो काम शुरू कर चुका है। आपकी जानकारी के लिए बता दें, भारत जिस रॉकेट इंजन का निर्माण कर रहा है, यह सौ टन की क्षमताओं को सहन कर सकता है। वहीं चीन भी इस तरीके के इंजन के निर्माण पर काम कर रहा है। चीन जिस इंजन के निर्माण पर काम कर रहा है, उसकी कैपेसिटी अस्सी टन की होगी। वहीं इस इंजन की जो सबसे खास बात होगी, ये जैसे ही स्पेस में पहुंचेगा, अगर स्पेस में ऑक्सीजन और वाटर मिल जाते हैं तो मीथेन स्पेस में ही बनाई जा सकती है। इस तकनीक के दो बड़े फ़ायदे मिलेंगे। एक तो रॉकेट के अंदर फ्यूल का जो लोड बढ़ जाता है, उसे कम किया जाएगा, क्योंकि फ्यूल अब स्पेस में ही बनाए जाएँगे और साथ ही ये काफ़ी सस्ता और लंबी दूरी तक ट्रेवल कर सकेगा। अभी तक अमूमन जितना पेलोड होता था, उतना ही रॉकेट के इंजन में फ्यूल भी भरे जाते थे। अब इसरो इस समस्या को दूर कर देगा और अधिक से अधिक पेलोड को अंतरिक्ष में एक बार में ही पहुँचाया जा सकेगा। ये टेक्नोलॉजी अपने आप में किसी बड़े कीर्तिमान से कम नहीं है। अभी फ़िलहाल भारत इसके शुरुआती चरणों पर सफलता हासिल कर चुका है, लेकिन इस इंजन का उपयोग रॉकेट को उड़ाने के लिए करने में अभी तकरीबन पाँच से छह सालों का वक्त लगेगा। लेकिन जो ये भारत करिश्मा कर रहा है, ये दर्शाता है कि हमारे साइंटिस्ट हमारे देश के लिए अथक प्रयास कर रहे हैं। हमारे इन साइंटिस्ट के लिए, उनके सम्मान के लिए कमेंट में जय हिंद ज़रूर लिखिएगा। साथ ही आपकी इस बारे में क्या राय है वो भी हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा।